हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। तो चलिए और एक गेम प्ले स्टार्ट करेंगे। आज का जो गेम प्ले है उसके साथ साथ में कुछ ऐसी चीज़ें हैं बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है किसी भी सेशन के टाइम पे, उसके बारे में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो एंड तक देखिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बैंक रोल आप देख सकते हैं ten thousand six hundred something है। टेबल ओपन कर रहा हूँ मैं। तो गाइज़ हम हर चीज़ में बैंक रोल देखते हैं, बेट साइज़ देखते हैं, बहुत सारी चीज़ें हम ये करते हैं, मगर कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ें ना जिसको हम टोटली इग्नोर करते हैं और अल्टीमेटली वही रीज़न बनता है हमारे सेशन लॉस होने का और ओवरऑल लॉस का। तो अब यहाँ पर आप देखिए स्टैटिस्टिक आप देख सकते हैं, जैसे मैंने देखा तो कोल्ड में आ, सभी लो नंबर्स है, ठीक है। और जो फ्रंट गेम जो है, ठीक है, फ्रंट गेम जो चल रही है आप देख सकते हैं राइट साइड में आप देखिए तो वहाँ पर ज़्यादातर सीक्वेंस बनी हुई है, ठीक है, सीक्वेंस के नंबर्स है। जैसे अभी आप देख सकते हैं चौबीस से देखिए, चौबीस के बाद में पच्चीस है तो सिक्स सेवन का सीक्वेंस बन सकता है, ठीक है। उसके बाद में छत्तीस आया है और सोलह आया है जो ग्यारह का रियल फेस है, तो नाइन इलेवन कॉम्बो भी बना है। तो यहाँ पर अब बत्तीस के बाद में फिर से क्या आया है देखिए, लास्ट रिजल्ट जो बाईस आया तो बाईस तेईस, तो ये भी एक सीक्वेंस है। अब यहाँ पर मैंने जो बेट प्लेसमेंट किया है ये कॉम्बो के हिसाब से किया है, ठीक है। जैसे एक सौ बाईस का कॉम्बो होता है तो वन सिक्स ले लिया मैंने, ठीक है। उसके बाद में कुछ और नंबर्स मैंने लिए सीक्वेंस के हिसाब से, जैसे अट्ठाईस हो गया, बत्तीस हो गया, तेईस हो गया, ठीक है। और सत्रह जो लिया है, बारह जो लिया है वो भी सीक्वेंस के लिए लिया है, जैसे बारह और बाईस, ठीक है, इक्कीस बाईस इस सीक्वेंस के लिए। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ग्यारह हिट हुआ है, ठीक है, ग्यारह और बाईस, तो ये भी एक तरह की सीक्वेंस है। तो मुझे ये समझाना है कि मैंने बेट प्लेस किया, ठीक है, बेट पास हुई। पहले मैंने सबसे पहले जो फ्रंट गेम है उसको समझा क्या किस तरह से गेम रन हो रहा है, ठीक है। अब मैं ज़्यादातर फोकस कॉम्बो को लेकर कर रहा हूँ। कॉम्बोज जो होते हैं एक तरह से वो सीक्वेंस भी बनाते हैं, ठीक है। कुछ ही ऐसे कॉम्बोज है जो सीक्वेंस नहीं होते, जैसे सिक्स एट हो गया, नाइन इलेवन हो गया, वन ट्वेंटी टू हो गया, ये जो कॉम्बोज है इनकी सीक्वेंस नहीं होती है। बाकी जितने भी कॉम्बोज है ओवरऑल सभी का सीक्वेंस होता है, ठीक है। अब जो इलेवन आने के बाद में मैंने नाइन इलेवन का कॉम्बो का बात कर रहा था, मैंने देखिए four nine thirteen eighteen thirty six twenty seven ये सब नाइन के टोटल के नंबर लगाए। अब देखिए आया क्या है यहाँ पर, रिजल्ट आया है फोर। तो फोर क्या है, नाइन के एग्जैक्ट ऑपोजिट है, मतलब रियल फेस है। तो नाइन इलेवन का यहाँ पे कॉम्बो हिट हुआ है। ये आप एग्जैक्ट लास्ट देखिए जो रिजल्ट है एकदम राइट में नीचे थर्टी सिक्स के बाद में सिक्सटीन आया है, तो सेम गेम रिपीट हुआ है नाइन इलेवन, तो सिक्सटीन क्या है, इलेवन का रियल फेस है, ठीक है। तो अब यहाँ पर जो मैंने बेट लगाई है, मैंने वन टू थ्री लिया है, जो कोल्ड सेक्शन में था फोर्टीन लिया है, ठीक है, fourteen twenty four twenty nine ये सीक्वेंस के लिए लिया है मैंने, और फोर्टीन और नाइनटीन जो लिया है ये मैंने यहाँ पर, एक मिनट अभी देखिए यहाँ पे फोर्टीन हिट हुआ है, ठीक है, तो फोर्टीन हिट हुआ है हमारा, तो फोर फोर्टीन ये एक तरह से इसको हम क्या बोल सकते हैं, फोर और फाइव, ठीक है, फोर्टीन मतलब वन प्लस फोर फाइव होता है, तो ये एक एक तरह की सीक्वेंस भी यहाँ पर बनी है, ठीक है। तो इस तरह से अब ये हिट हुए, ठीक है, टेन के से हमारा बैलेंस अब सिक्सटी वन हो गया है। जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये नहीं है, मैं आपको क्या समझाना चाहता हूँ मैं आपको बताऊंगा। देखिए कैसीनो जो रहते हैं उनको क्या चाहिए होता है मालूम है? उनको चाहिए होता है कि आप अपना एक बेट लूज करें, ठीक है, बिल्कुल सही सुन रहे हो आप। उनको चाहिए होता है कि आप अपना एक बेट लूज करो, उनको फ़र्क नहीं पड़ता है आप कितनी बेट आपने पास की हुई है, उससे उनको बिल्कुल भी फ़र्क नहीं पड़ता है। उनको फ़र्क पड़ता है कि आप कब एक बेट लूज करेंगे। देखिए ये एक साइकोलॉजिकल चीज़ है, मैंने बहुत पहले मैंने बहुत सारे वीडियोस में बताया है, कैसीनो जो कमाते हैं वो ऑड्स के वजह से नहीं कमाते, ठीक है, वो एक टेक्निकल चीज़ है, टेक्निकल बात है, ऑड के वजह से कमाते हैं, ऐसा नहीं है। कैसीनो जो है वो गैम्बलर्स के माइंडसेट से कमाते हैं, उनकी मेंटालिटी से कमाते हैं, ठीक है, और यही उनका मेजर सोर्स ऑफ इनकम है जो आपके दिमाग से ही आता है। अब यहाँ पे एग्जाम्पल लीजिए, जैसे ये बहुत ही अच्छी तरीके से स्प्रेड आउट बेट थी मेरी नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड की, और बुरी तरीके से फेल हुई, ठीक है, ना डजन हिट हुआ ना कोई नंबर हिट हुआ। अब ऐसे सिनेरियो में क्या होता है ना, देखिए जब हमने टेबल स्टार्ट किया बहुत अच्छे से हमारी बैक टू बैक दो तीन बेट पास हो गई, ठीक है, बहुत बार ऐसा आपके साथ में हुआ होगा। अब उसके बाद में अब आपका कॉन्फिडेंस जो है वो बिल्डअप हो गया, फिर आपने क्या किया, बेट प्लेस किया। क्यों नहीं करोगे, क्योंकि आपकी लगातार तीन चार बेट पास हुई तो ऑब्वियसली आप बेट प्लेस करोगे। अब आपके पास में आपका कॉन्फिडेंस भी है, चलो मेरी बेट पास हो रही है, मुझे गेम समझ में आ रहा है, ठीक है। मगर जब आपकी बेट लूज़ होगी, जैसे यहाँ पर मेरी बेट लूज़ हुई, देखिए वही पॉइंट होता है आपके रिवर्स होने का, मतलब वही से स्टार्ट हो जाता है आपका सेशन और बैंकरोल लूज होने का, वही पॉइंट होता है। मगर ये मौका कौन दे रहा है, ये मौका आप खुद देते हो, कैसीनो को ये मौका आप खुद देते हो। और मैंने जैसे कि आपको समझाया कि कैसीनो जो है ऑड्स से नहीं, वो गैम्बलर्स की मेंटालिटी से कमाते हैं, बस वही चीज़ है। देखिए जब हमारी बेट लूज़ होती है ना, सबसे पहले तो आपको एक ब्रेक ले लेना है। ब्रेक मतलब चाहे वो स्पिन का हो सकता है, चाहे उस सेशन का हो सकता है। सेशन से बाहर निकलिए या कुछ स्पिन छोड़ दीजिए, ठीक है। उससे क्या होगा ना मालूम है, जो नेक्स्ट बेट आप लगा रहे हो ना इमीडिएटली, वो नहीं करोगे आप, ठीक है। अब देखिए पहली तो जाने दीजिए, दूसरी बेट भी लूज हुई है। अब ये जो सिनेरियो है ना, ये सिनेरियो ऐसे कि यहाँ पे तो हम पूरा एकदम एग्रेशन में आ जाएंगे, फिर वहाँ पे अंधाधुंध बेट लगा देंगे, है ना, ये सारी चीज़ें हम करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि ईगो हर्ट हुआ है ना। जब मुझे गेम समझ में आ रहा था, मेरी तीन चार बेट लगातार पास हुई और आप कैसे मिस हो रही है, कैसे हो सकता है ये? ये हम खुद अपने ईगो के साथ में ये चीज़ें सोचते हैं, मगर ऐसे नहीं करना है गाइस। देखिए, और उसमें और एक गलती क्या करते हैं ना, हम हमारा स्प्रेड आउट भी बढ़ा देते हैं, नंबर्स, बहुत सारे नंबर्स कवर करते हैं, हर बेट जितनी बढ़ती है और नंबर्स भी बढ़ते रहते हैं। यहाँ पे मैंने ऐसा नहीं किया, ठीक है। मैंने वो, अब देखिए बेट अपनी पास हुई, यहाँ पे जो अपना दो तीन बेट में गया था वो आ गया, मगर ऐसा तो नहीं है मैंने नंबर्स बढ़ा दिए और बहुत सारा अमाउंट उन पे लगा दिया, ऐसा नहीं किया ना। तो ऐसा क्यों नहीं किया? क्योंकि मैं उनको मौका नहीं देना चाहता। मेरा हमेशा वो टारगेट रहता है कि कोई बात नहीं, बेट लूज होने दो, एक दो तीन चार दस लूज होने दो, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम क्या है ना, जब आप अपना कूल खो देते हो ना, तब वहाँ से दिक्कत स्टार्ट होती है। आप उनको मौका देते हो वो चीज़ उनके फेवर में जाने के लिए, जो हो सकता है आपके फेवर में आए। तो कभी भी ध्यान रखिए, बेट लूज होने के बाद में पेशेंस नहीं खोना है, थोड़ी देर के लिए पॉज लेना है और उसके बाद में सोचना है कहाँ गलती हो रही है, क्या मुझसे छूट गया है, क्या मिस हुआ मुझसे, क्या मुझे समझ में नहीं आया, ठीक है। कॉन्फिडेंस और ओवर कॉन्फिडेंस में है ना बहुत छोटा सा डिफरेंस होता है, ठीक है। और वही डिफरेंस है ना काफ़ी है आपको या तो जीत की तरफ ले जाने के लिए और या तो हार की तरफ ले जाने के लिए, तो वो काफ़ी है। तो अब यहाँ पर मैंने क्या किया, मेरी दो बेट लूज हुई, ठीक है, उसके बाद वाली बेट पास किया। अब थोड़ी देर मैं समझ कर यहाँ पर बेट प्लेस किया, ठीक है। अब एट आया तो मैंने सिक्स के नंबर्स लिए, देखिए थर्टी थ्री आया तो थर्टी थ्री सिक्स के ग्रुप का नंबर है। मैंने जो बेट प्लेसमेंट की थी वो वन सिक्स टेन फिफ्टीन यही थी, राइट। तो गेम को समझिए, ठीक है, और वो बहुत इंपॉर्टेंट है। बेट जब भी आपकी लूज होती है ना, तो ये नहीं कि आप नंबर आपको बहुत सारे बढ़ा के लगा देने, देखो कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, आप कितने भी नंबर कवर करो, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो नहीं होने वाला।
आप इतनी बात ध्यान में रखिए। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है ना तो वो चीज़ पास नहीं होगी, ठीक है। अंधाधुन एक बार दो बार हो सकता है, मगर ये आपके सेशन को या आपके ओवरऑल आपके जो भी गेम का ये है उसको कभी भी प्रॉफिट में नहीं लाएगा। इतनी बात आप ध्यान में रखो। जब आपको कॉन्फिडेंस नहीं है किसी चीज़ में, कम वहाँ पे जो वेजर है उसको कम रखिए, ठीक है। समझदारी उसी में है। जैसे यहाँ पर मैंने बेट कम रखी, नंबर भी कम थे और बेट भी कम थी, नहीं था मुझे इतना कॉन्फिडेंस तो कोई दिक्कत नहीं है उसमें, ठीक है। बेट लूज हो रही है, होने दीजिए। बेट लूज होना, देखिए सिर्फ बेट लूज हो गई है और उसको वहीं पे ड्रॉप कर दिया अपने ईगो के साथ साथ में, तो वो बिल्कुल सही नहीं है। आपको क्या करना है, लूज हुई है ना तो उस गेम को समझना है। इसलिए मैंने बोला हमेशा पॉज लेना है। जब आप पॉज लोगे ना, थोड़ा दिमाग शांत होगा, उस बेट लूज होने का गुस्सा थोड़ा ठंडा हो जाएगा, तब आप गेम पे ध्यान दे सकते हो कि गलती हुई तो हुई कहाँ, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए वन आया, उसके बाद में थ्री आया, दोनों ही लो नंबर है। अब मैंने एक सेवन एट सिक्स एक कॉम्बो है, ठीक है, जो आई सी जी के साथ में जुड़े हुए हैं उनको पता ही होगा इस कॉम्बो के बारे में। तो मैंने क्या किया, सेवन के ग्रुप के नंबर लिए, ठीक है, टू सेवन, उसके बाद में क्या लिया है मैंने यहाँ पर इलेवन लिया है जो टू के ग्रुप का नंबर है, और टू और सेवन एक ही है, ठीक है। तो ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव ये कुछ नंबर है, थर्टी फोर लिया है, थ्री प्लस फोर सेवन होता है। तो सेवन एट सिक्स कॉम्बो के लिए मैंने वो नंबर्स लिए। अब यहाँ पर हिट देखिए क्या हुआ है, टू हिट हुआ है, जो कि हमारा कोल्ड नंबर भी था, और इसी के साथ में अपना अच्छा हिट मिल गया। हमने टेन के से स्टार्ट किया था, हमारा जो प्रॉफिट है अच्छा खासा हो गया, वन फिफ्टी हमने प्रॉफिट लिया। बस सेशन यहाँ पे एंड। तो गाइज देखिए, मेरे को इस सेशन के साथ में आपको यही चीज़ समझानी थी कि ऑड्स से है ना कैसीनो का कोई प्रॉफिट नहीं है। मतलब बा बोलने वाली बात है, टेक्निकल चीज़ें है, ये है, उनके फेवर में ऑड्स रहते, सब कुछ अपनी जगह पे सही है, ठीक है। मगर उनको पता है कि कितना भी गैम्बलर कितना भी जीतेगा ना, जब वो एक बार हारेगा ना तो उसकी वहाँ से शुरुआत हो जाएगी, ये उनको अच्छी तरीके से पता है। तो जब आप जीत रहे होते हो ना तो आप बहुत जीतते हो, बहुत, मतलब आपकी back to back bet hit होगी, मतलब बैंकरोल डबल ट्रिपल हो जाएगा। मगर जब आप एक बेट लूज करोगे ना, बस वही आपका जो एंड है ना वहीं से स्टार्ट होने लग जाता है। तो ये बात ध्यान में रखिए, जब भी आप लूज करो उस लूजिंग बेट को आप कुछ समझने के लिए पॉज करो, और नहीं समझ में आ रहा है फिर भी तो आप उस सेशन को बंद करिए, कोई दिक्कत नहीं, आपको कोई रोकने वाला नहीं है। सिर्फ एग्जिट का बटन दबाना है, सिर्फ बैक बटन आपको प्रेस करना है, और कौन आपको रोकेगा। तो गाइस होपफुली आपको वीडियो पसंद आया होगा। चैनल सब्सक्राइब करिए, वीडियो लाइक करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।